विल्कम टू लोगड़ॉन इपार साला डिसी रामगर्ड, मैं निर्मना हमारी फिरसयाथ के साथ है। हम लोग उने पिछले वीडियो में Human genome project रिस्टार्ट किया था। उसी कड़ी में आज हम लोग देखेंगे कि क्या methodology क्या Human genome project है। यह लोग DNA का sequencing करते हैं जो भी base pair हैं, bases हैं उनके sequencing करते हैं। तो यह sequencing के लिए दो तरह का approach हैं किस तरह से हम लोग कर सकते हैं। उसके लिए दो approach है। यह तो हो सकता है हम लोग सिर्फ हैं, so coding sequence, कहीं sequencing करें। DNA जो है, with coding and non coding sequence के साथ होता है आपको पता है। तो हम लोग सिर्फ जोता है coding sequence है, यह सिर्फ एक zone का sequencing करें। एक zone को ही sequence करें। यह हो सकता है। तो उसको हम लोग से सो इस method को हम लोगों ने कहा। इक्स प्रेस, sequence, दूसरा हो सकता है कि पर होल जीनोम को हम लोग सो coding करें। होल जीनोम में आपको coding sequence, non coding sequence को हम होगा। तो दूसरा approach हो सकता है कि हम लोग सो होल जीनोम का coding करें। तो उसके लिए सो जो term दिया गया है वो है sequence annotation. इसी टेक्निक को यूस किया है तो sequence annotation कुरा होल जीनोम को human genome project में code किया दिया। हम लोग सो DNA sequencing करने के लिए बेस का sequencing करने के लिए genetic engineering का सहारा लेते हैं। इससे DNA को निकालते हैं। उस DNA को यानि isolate दिया जाता है। DNA को निकालते हैं मतब isolate किया जाता है। isolate दिया जाता है। और इस isolated DNA को with the help of restriction endodipleate जिसको molecular seizure कहते हैं। उसकी मदद से fragments में तोड़ दिया जाता है। यानि हम लोग मिलेगा क्या? fragments मिलेगा, DNA का। इस fragments को sequence करना ज्यादा आसाल है, large DNA के पुर्षा। अब क्या किया जाएगा? इस fragments की copy बनाए जाएगी। इसको जो थे amplify किया जाएगा विद the help of host cell. host आपका bacteria भी हो सकता है, इसके भी हो सकता है. यानि इस fragments की copy बनाए जाएगी। किसमें copy बनाए जाएगी? bacteria में, यानि host cell में. वोस्ट cell आपका bacteria भी हो सकता है, या host cell आपका atheist भी हो सकता है। तो fragments, अगर इस हमारा होस्ट है तो वाइट का यूज करेंगे इस अगर इस हमारा होस्ट है तो वाइट के यूज करेंगे इस अगर इस तरह से हम लोग उन्हें जाना क्या मेठोडोलोजी है नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सेलिंट फीचर आप यूमन ईरूम प्रोजेक्ट पाढ़ेंगे